Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। बात कर रहे हैं यहाँ पे magadh university के स्टूडेंट्स के बारे में। इस बहुत सारे छात्र छात्रा यहाँ पे पूछ रहे हैं रिजल्ट्स के बारे में, मार्कशीट्स के बारे में, डिग्रियों के बारे में। तो दोस्तों आज क्या है लेटेस्ट अपडेट दिखाने वाले हैं, नोटिस दिखाने वाले हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आज का जो कि बोध गया का आपके यूनिवर्सिटी से आ रहा है। इसलिए दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल पे magadh university से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। नहीं जुड़े हुए अभी तक तो जुड़ जाइए, नीचे एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा उसको दबा दें, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी ज़रूर कर दें। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले आज का जो अपडेट है magadh university से लेके खासकर Marksheet रिजल्ट्स लेने वाले छात्रों के लिए, वो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखाना चाहेंगे। तो एक एक खबर को यहाँ पे ध्यान से देखिए। स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं magadh university के स्टूडेंट्स का Marksheet डिग्रियों को लेकर के आज का ये लेटेस्ट अपडेट है। आप लोग देख सकते हैं magadh university में अंक पत्र, मूल प्रमाण पत्र, अंक पत्र या फिर जो मेन सर्टिफिकेट होता है, या फिर यहाँ पे के जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे लेना चाहते हैं जिनका कि यहाँ पे Marksheet और Result पेंडिंग था जो कि नहीं ले पा रहे थे, उन सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स बड़ी मात्रा में दूर दूर से आके अपना यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, लेकिन उन्हें जो है यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है अपना, क्योंकि बोला जा रहा है कि अभी तक यहाँ पे प्रिंट ही नहीं हुआ है। क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अपनी डिग्री लेने के लिए सालों पहले जिन छात्रों ने आवेदन किया था वो अब भी चक्कर लगा रहे हैं विश्वविद्यालय। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे पत, यहाँ पे विश्वविद्यालय में आने के बाद छात्रों को यह भी पता नहीं चल पाता है कि उनकी डिग्री बनी है या नहीं। शुक्रवार को ऐसे छात्रों का जमावड़ा विश्वविद्यालय मुख्यालय में लगा रहा और एक दो नहीं कई विश्वविद्यालय, कई छात्र विश्वविद्यालय पहुंचे। तो स्टूडेंट्स ऐसा देखने के लिए आपके यहाँ पे यूनिवर्सिटी में मिल रहा है, हमारी यूनिवर्सिटी में। लेकिन अब यहाँ पे बहुत देखिए हमारा जो सेशन नया सेशन है, जो जिनका कि पार्ट वन का एग्ज़ाम और पार्ट टू का एग्ज़ाम हुआ था अभी, जैसे अगर अगर अट्ठारह इक्कीस उन्नीस बाईस की कहें तो यहाँ पे उनको Marksheet देने की बात अभी थोड़ा सा दूर है। अभी पहले उनका Result जारी करना है, जो कि आप लोग को Result के लिए थोड़ा सा वेट यहाँ पे करना पड़ेगा, क्योंकि आपके कॉलेजेस में जो भी काम शुरू होने वाला है वो मैट्रिक के एग्ज़ाम के बाद शुरू होने वाला है। लेकिन यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो कि यहाँ पे जिनका कि Marksheet लेने का टाइम है, जिनका कि डिग्री लेने का टाइम है, जिनका यहाँ पे ऑफिशियल सर्टिफिकेट लेने का टाइम है, जो सर्टिफिकेट होता है आपका वो लेने का टाइम है। लेकिन वो स्टूडेंट्स भी अगर अपना यूनिवर्सिटी जाके इसकी मांग कर रहे हैं तो अलग अलग तरह की चीज़ें उनको सुनने के लिए मिल रही हैं। जैसे कि कोई फाइनल ईयर की, जैसे कि कुछ दो यहाँ पे दो तीन यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं जिनको कि कहा गया है कि क्या बताया गया वहाँ पे जब Marksheet मांगा गया। जैसे कि आशीष रंजन ने कहा कि फाइनल ईयर की Marksheet के लिए आठ महीने से दौड़ रहे हैं और हमारी Marksheet कॉलेज नहीं पहुँच रही है। इस कारण उन्होंने अगर वो यहाँ पे विश्वविद्यालय गए हैं तो उनको द्वारा उनको ये कहा गया है कि अभी तक जो Marksheet है उनकी वो प्रिंट नहीं हुई है। तो ऐसे में स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स यहाँ पे परेशान होते हैं, कई छात्र छात्रा परेशान होते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग को magadh university को भी ये चीज़ समझना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ magadh university के जो अधिकारी हैं वो भी देखते हैं। तो आप लोग को ये समझना चाहिए कि यहाँ पे भविष्य की बात हो रही है, कुछ एक दो स्टूडेंट्स की नहीं, हज़ारों हज़ार स्टूडेंट्स, लाखों स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उनके यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ में, तो उनको उनकी भी समझना चाहिए। अभी तक ऐसा कोई भी यूनिवर्सिटी नहीं है पूरे बिहार में जो कि magadh university इतना लेट चल रहा है। तो इस बात को आप लोग समझ सकते हैं। अगर आप लोग का ही कोई दोस्त है जो कि बाकी किसी अलग यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, आपके आसपास की किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, जैसे भागलपुर है, बिहार यूनिवर्सिटी है, एल एन एम यू है, और भी मुंगेर यूनिवर्सिटी है, आपके आसपास की यूनिवर्सिटीज़ हैं ये, तो उनका सेशन इतना लेट नहीं चल रहा है। जैसे कि पाटलिपुत्र है, पटना है, ये सब बहुत हद तक टाइम से चलते हैं। लेकिन ये जो magadh university है बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे कम से कम हमारा अगर अट्ठारह के उन्नीस बाईस सेशन के स्टूडेंट्स की बात करें तो यहाँ पे ये भी सेशन ढाई से लेके मतलब कम से कम दो साल तो लेट कंफर्म है ये। तो आप लोग को यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप आप लोग का यही आता है कि आप लोग को यहाँ पे Result की बारी आती है कि Result आप लोग का कब जारी किया जाने वाला है। तो स्टूडेंट्स आप लोग को रिजल्ट्स के लिए भी यहाँ पे वेट करना पड़ेगा, क्योंकि रिजल्ट्स जो है वो कॉलेजेस के द्वारा यहाँ पे कॉलेज के IT section में, एग्जामिनेशन सेक्टर में आप लोग का Result जो है वो बनाया जाता है। और एग्जामिनेशन आपका जो पूरा कॉलेज बिल्डिंग है वो ऑक्यूपाई किया हुआ है आपके जो मैट्रिक की छात्र छात्राएं हैं उनका एग्ज़ाम सेंटर के रूप में। तो आपको कम से कम आपका जो Result है वो आपको वेट करना पड़ेगा। आपके ये मैट्रिक का जो एग्ज़ाम है इसके बाद ही आप लोग का Result जो है वो यहाँ पे जारी होने वाला है, चाहे अठारह इक्कीस की बात करें चाहे उन्नीस बाईस की बात करें। तो स्टूडेंट्स आप लोग के पास अगर कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर आप लोग को पूछ सकते हैं। आप लोग को आज का ये जो अपडेट था magadh university से, इसके बारे में आप लोग का क्या कहना है, आपके, आपका, आपका क्या कहना है आपके यूनिवर्सिटी को लेकर के, क्या ये चीज़ किस तरह से ठीक हो सकती है, क्या और क्या होना चाहिए ठीक, तो आप लोग ज़रूर लिख सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। और आपके पास अगर कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिए इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। अगर वीडियो Live देख रहे हैं तो लाइव चैट में भी अपना कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। हालांकि अगर कुछ सरप्राइजिंगली जारी करता है magadh university आपका Result, तो वो भी अपडेट जो है वो आपका सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल जाएगा हमारे इसी चैनल पे। और हमारे टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप से भी जुड़ जाएं ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो, खासकर आपके कॉलेज का कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो, क्योंकि आपके कॉलेज में सुबह के एक घंटे आपके कॉलेज का काम होता है। तो ऐसे में अगर कुछ जारी किया जाता है आपके कॉलेज से रिलेटेड तो सारा कुछ आपको टेलीग्राम और WhatsApp पे मिलेगा। दोनों का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिलेगा। ज्वाइन कर लें ताकि कोई भी अपडेट आपसे कभी मिस ना हो। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे कोई भी अपडेट जारी होता है magadh university के द्वारा। तो और अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी जुड़ जाएं, नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब कर ले चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे कोई भी अपडेट जारी करता है magadh university उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।